दोस्तों एटा से राम मंदिर पहुंच चुका है 2400 किलो का घंटा घंटे की कीमत 25 लाग रुपय है और इसकी जो गूंज है वो 2 किलो मेटर तक सुनाई देगी हलो दोस्तों नमस्कार आप सबका स्वागत है हमारी यूटू चैनल दा पबलिक नामा दोस्तों इस समय आयोध्या राम में हो चुकी है आयोध्या का नाम इस समय उत्तर प्रदेशी नहीं बलकि पूरे देश में पहचाना जा रहा है दोस्तों इसी करम में सभी लोग अपने राम लला को भेट कर रहे हैं उसी करम में एटा से राम मन्दिर 2400 किलो का घंटा पहुँच चुका है गुंगरु घंटी उद्धो की नगरी एटा के जले सर से 2400 किलो का घंटा आयोध्या पहुँचा है और घंटे को सैकडो बैपारी फोलों से रत से सजा कर आयोध्या ला है कि जले सर के घंटे पूरे बिस्त में मसूर होते हैं घंटों से बजने पर उंकी आवाज गुंजदी है और घंटों को बनाने में सत्तर कारीगर लगे हैं महज 25 मिनट में ही 2400 किलो घंटा बनकर तयार हो गया था कारोबारी मनोज मित्तल ने दोस्तों बताया है कि उनके पि परस्ता हो था उसके बाद लोगों में उससा बढ़ा और इसे 2400 किलो का बनवाया गया जिसे बनाने में दोस्तों लगभग 25 लाक रुपे का खर्च आया है उन्होंने ये भी बताया है कि सभी की इच्छा है कि अगंटा भगवान राम के मंदिर में लगाया जाए क्यूंकि इसकी आवाज सांत माहुल में लगभग 2 किलो मीटर तक सुनाई पड़ेगी दोस्तों तरा तरा के उपहार आयोध्या को भीट किये जा रहे हैं रामलला को भीट किये जा रहे हैं ऐसे बहुत सारे उपहार अन जिलों से अन परदेशों से भी आयोध्या लगातार